नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, Comptroller and Auditor General of India. तो भारत के संविधान में अनुच्छेद 148 है। अनुच्छेद 148 में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के स्वतंत्र पद की व्यवस्था की गई है, जिसे संक्षेप में महालेखा परीक्षक कहा जाता है। यह भारतीय लेखा परीक्षण और लेखा विभाग का मुखिया होता है। यह लोक वित्त का संरक्षक होने के साथ साथ देश की संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का नियंत्रक होता है। इसका नियंत्रण राज्य एवं केंद्र दोनों स्तरों पर होता है। इसका कर्तव्य होता है कि भारत के संविधान एवं संसद की विधि के तहत वित्तीय प्रशासन को संभाले। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के तहत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होगा। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था में भारत सरकार के रक्षकों में से एक होगा। इन रक्षकों में उच्चतम न्यायालय, निर्वाचन आयोग एवं संघ लोक सेवा आयोग शामिल हैं। तो उच्चतम न्यायालय, निर्वाचन आयोग 324, संघ लोक सेवा आयोग 300, हम कह लें कि पंद्रह में, और एक है आर्टिकल 148 जो कि है भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। इन चारों को कहा जाता है क्या? लोकतंत्र का संरक्षक। लोकतंत्र के संरक्षक में ये चार आते हैं, उच्चतम न्यायालय, निर्वाचन आयोग, संघ लोक सेवा आयोग और भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। नियुक्ति एवं कार्यकाल। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। कार्यभार संभालने से पहले यह राष्ट्रपति के सम्मुख निम्नलिखित शपथ या प्रतिज्ञान लेता है। यानी कि जो CAG है, Comptroller and Auditor General of India, इसको, इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। और शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति शपथ दिलाते हैं। CAG अपने पद का शपथ क्या लेता है? पहला, भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखेगा, भारत की एकता एवं अखंडता को अक्षुण्ण रखेगा, सम्यक प्रकार से और श्रद्धापूर्वक तथा अपनी पूरी योग्यता, ज्ञान और विवेक से अपने पद के कर्तव्यों का भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना पालन करूंगा, संविधान और विधियों की मर्यादा बनाए रखूंगा।
CAG का कार्यकाल होता है छह वर्ष या फिर पैंसठ साल, जो भी पहले हो, की आयु तक होता है। इससे पहले वह राष्ट्रपति के नाम किसी भी समय अपना त्यागपत्र भेज सकता है। तो CAG की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति, CAG को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति, CAG अपना त्यागपत्र दे सकता है राष्ट्रपति को, और CAG राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही कार्य करता है। राष्ट्रपति द्वारा इसे उसी तरह हटाया जा सकता है, माफ करिएगा, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम नहीं करता है। देखिए आगे लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति द्वारा इसे उसी तरह से हटाया जा सकता है जैसे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। ऐसे व्यवस्था कहाँ कहाँ पर है? जैसे जो निर्वाचन आयोग है आर्टिकल 324 के तहत जो है, उसके अगर अध्यक्ष को हटाया जाना है तो उसी रीति से हटाया जाएगा जैसे कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, यानी संसद के द्वारा हटाया जा सकता है। ऐसे ही CAG को अगर हटाना है तो राष्ट्रपति द्वारा इसे उसी तरह से हटाया जा सकता है जैसे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है। दूसरे शब्दों में संसद के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत के साथ उसके दुर्व्यवहार या अयोग्यता पर प्रस्ताव पास कर उसे हटाया जा सकता है। स्वतंत्रता, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की स्वतंत्रता एवं सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए संविधान में निम्नलिखित व्यवस्था की गई है। पहला, इसे कार्यकाल की सुरक्षा मुहैया कराई गई है। इसे केवल राष्ट्रपति द्वारा संविधान में उल्लिखित कार्यवाही के जरिए हटाया जा सकता है। इस तरह यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर नहीं रहता, ठीक ना। CAG जो है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर नहीं रहता है, नहीं रहता है। यद्यपि इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, लेकिन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य नहीं करता है। यानी कि राष्ट्रपति जब चाहे तब CAG को नहीं हटा सकता है। CAG को हटाएगा उसी तरीके से जैसे कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है संसद के द्वारा, वो भी विशेष बहुमत से। यह अपने पद छोड़ने के बाद किसी अन्य पद, चाहे वह भारत सरकार का हो या राज्य सरकार का, ग्रहण नहीं कर सकता। इसका वेतन एवं अन्य सेवा शर्तें संसद द्वारा निर्धारित होती है। वेतन उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के बराबर होती है।
इसके वेतन में और अनुपस्थिति, छुट्टी, पेंशन या निवृत्ति की आयु के संबंध में उसके अधिकारों में उसकी नियुक्ति के पश्चात उसके लिए अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जाएगा। भारतीय लेखा परीक्षक लेखा विभाग के कार्यालय में काम करने वाले लोगों की सेवा शर्तें और नियंत्रक महालेखा परीक्षक की प्रशासनिक शक्तियां ऐसी होंगी जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक से परामर्श करने के पश्चात राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए नियमों द्वारा विहित की जाएं। नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कार्यालय के प्रशासनिक व्यय जिनके अंतर्गत उस कार्यालय में सेवा करने वाले व्यक्तियों को या उनके संबंध में संदेय सभी वेतन भत्ते और पेंशन हैं, भारत की संचित निधि पर भारित होंगे। अतः इन पर संसद में मतदान नहीं हो सकता। कोई भी मंत्री संसद के दोनों सदनों में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता है और कोई मंत्री उसके द्वारा किए गए किसी कार्य की जिम्मेदारी नहीं ले सकता है। कर्तव्य और शक्तियां। तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनचास में संसद को यह अधिकार देता है कि वह केंद्र, राज्य या किसी अन्य प्राधिकरण या संस्था के महालेखा परीक्षक से जुड़े लेखा मामलों को व्यवस्थापित करे। इसी से जुड़े संसद ने महालेखा परीक्षक कर्तव्य शक्तियां एवं सेवा शर्तें अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर को प्रभावी बनाया। इस अधिनियम को उन्नीस सौ छिहत्तर में केंद्र सरकार के लेखा परीक्षा से लेखा को अलग करने हेतु संशोधित किया गया। संसद एवं संविधान द्वारा स्थापित नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कार्य एवं कर्तव्य निम्नलिखित हैं। पहला, वह भारत की संचित निधि, प्रत्येक राज्य की संचित निधि और प्रत्येक संघ शासित प्रदेश जहां विधानसभा हो से सभी व्यय संबंधी लेखाओं की लेखा परीक्षा करता है। वह भारत की संचित निधि और भारत के लोक लेखा सहित प्रत्येक राज्य की आकस्मिकता निधि और प्रत्येक राज्य के लोक लेखा से सभी व्यय की लेखा परीक्षा करता है। वह केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के किसी विभाग द्वारा सभी ट्रेडिंग, विनिर्माण लाभ और हानि लेखाओं, तुलन पत्रों और अन्य अनुषंगी लेखाओं की लेखा परीक्षा करता है। वह केंद्र और प्रत्येक राज्य की प्राप्तियों और व्यय की लेखा परीक्षा स्वयं को यह संतुष्ट करने के लिए करता है कि राजस्व के कर निर्धारण, संग्रहण और उचित आवंटन पर प्रभावी निगरानी सुनिश्चित के नियम और प्रक्रियाएं निर्मित की गई हैं। वह निम्नांकित प्राप्तियों और व्ययों का भी लेखा परीक्षण करता है। वे सभी निकाय एवं प्राधिकरण जिन्हें केंद्र या राज्य सरकारों से अनुदान मिलता है, सरकारी कंपनियां, जब संबद्ध नियमों द्वारा आवश्यक हो, अन्य निगमों एवं निकायों का लेखा परीक्षण। वह ऋण, निक्षेप निधि, जमा, अग्रिम, बचत खाता और धन प्रेषण व्यवसाय से संबंधित केंद्रीय और राज्य सरकारों के सभी लेन देनों की लेखा परीक्षा करता है। वह राष्ट्रपति की स्वीकृति के साथ या राष्ट्रपति द्वारा मांगे जाने पर प्राप्तियों, स्टॉक लेखाओं और अन्यों की भी लेखा परीक्षा करता है। वह राष्ट्रपति या राज्यपाल के निवेदन पर किसी अन्य प्राधिकरण के लेखाओं की भी लेखा परीक्षा करता है। उदाहरण के लिए स्थानीय निकायों की लेखा परीक्षा। वह राष्ट्रपति को इस संबंध में सलाह देता है कि केंद्र और राज्यों के लेखा किस प्रारूप में रखे जाने चाहिए। वह केंद्र सरकार के लेखों से संबंधित रिपोर्ट राष्ट्रपति को देता है, जो उसे संसद के पटल पर रखते हैं। ये बात है अनुच्छेद एक सौ इक्यावन में। एक सौ अड़तालीस में है CAG का पद, एक सौ उनचास में है CAG की कार्यशक्तियाँ, एक सौ इक्यावन में है कि वो अपने लेखा जो रिपोर्ट है वो राष्ट्रपति को देता है, जो राष्ट्रपति इस लेखा परीक्षा को संसद के पटल के सम्मुख रखवाता है। वह राज्य सरकार के लेखों से संबंधित रिपोर्ट राज्यपाल को देता है, जो उसे विधानमंडल के पटल पर रखते हैं। अनुच्छेद एक सौ इक्यावन में ये भी बात लिखा हुआ है। वह किसी कर या शुल्क के शुद्ध आगमों का निर्धारण और प्रमाणन करता है, अनुच्छेद दो सौ उन्यासी के तहत, कि वह किसी कर या शुल्क के शुद्ध आगमों का निर्धारण और प्रमाणन करता है। उसका प्रमाण पत्र अंतिम होता है। शुद्ध आगमों का अर्थ है कर या शुल्क की प्राप्तियां जिसमें संग्रहण की लागत सम्मिलित ना हो। वह संसद की लोक लेखा समिति के गाइड, मित्र और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। वह राज्य सरकारों के लेखाओं का संकलन और अनुरक्षण करता है। उन्नीस सौ छिहत्तर में इसे केंद्रीय सरकार के लेखाओं के संकलन और अनुरक्षण कार्य से मुक्त कर दिया गया, क्योंकि लेखाओं को लेखा परीक्षण से अलग कर लेखाओं का विभागीकरण कर दिया गया। CAG राष्ट्रपति को तीन लेखा परीक्षा प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है।
विनियोग लेखाओं पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट, वित्त लेखाओं पर आ, लेखा परीक्षा रिपोर्ट और सरकारी उपक्रमों पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट। तो तीन, एक विनियोग लेखाओं पर, वित्त लेखाओं पर और सरकारी उपक्रमों पर आ, तीन रिपोर्ट देता है राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति इन रिपोर्टों को संसद के दोनों सदनों के सभा पटल पर रखता है। इसके उपरांत लोक लेखा समिति है ना, लोक लेखा समिति इनकी जांच करती है और इसके निष्कर्षों से संसद को अवगत कराती है। विनियोग लेखा वास्तविक खर्च की संसद की विनियोग अधिनियम के माध्यम से दी गई स्वीकृति के बीच तुलनात्मक स्थिति को सामने रखता है, जबकि वित्त लेखा वार्षिक प्राप्तियों तथा केंद्र सरकार की अदायगियों को प्रदर्शित करता है। भूमिका। वित्तीय प्रशासन के क्षेत्र में भारत सरकार के, भारत के संविधान एवं संसदीय विधि के अनुरक्षण के प्रति महालेखा परीक्षक उत्तरदायी होता है। वित्तीय प्रशासन के क्षेत्र में भारत के संविधान एवं संसदीय विधि के अनुरक्षण के प्रति महालेखा परीक्षक उत्तरदायी होता है। कार्यकारी अर्थात मंत्रिपरिषद की संसद के प्रति वित्तीय प्रशासन का उत्तरदायित्व CAG की लेखा परीक्षा रिपोर्टों के माध्यम से सुनिश्चित किया जाता है। महालेखा परीक्षक संसद का एक एजेंट होता है, उसी के माध्यम से खर्चों का लेखा परीक्षण करता है। इस तरह वह केवल संसद के प्रति जिम्मेदार होता है। <clears throat> महालेखा नियंत्रक एवं परीक्षक यानी CAG को खर्चों की लेखा परीक्षा में प्राप्तियों, भंडारों तथा स्टॉक के लेखा परीक्षण की तुलना में कहीं अधिक स्वतंत्रता होती है, जबकि खर्च के संबंध में वह <clears throat> लेखा परीक्षा के विषय क्षेत्र को सुनिश्चित करता है तथा स्वयं अपना लेखा परीक्षा संहिताओं तथा विनियमावलियों या नियमावलियों की रचना करता है। उसे अन्य लेखा परीक्षाओं को पूरा करने के लिए नियमावलियों के संबंध में कार्यकारी सरकार से स्वीकृति लेनी पड़ती है। CAG को यह निर्धारण करना होता है कि विधिक रूप में जिस प्रयोजन हेतु धन संवितरित किया गया था वह उसी <clears throat> प्रयोग या सेवा हेतु प्रयुक्त या प्रभारित किया गया है और क्या व्यय इस हेतु प्राधिकार के अनुरूप है।
इस विधिक और विनियामक लेखा परीक्षा के अतिरिक्त CAG औचित्य लेखा परीक्षा की भी औचित्य लेखा परीक्षा भी करता है, अर्थात वह सरकारी व्यय की तर्क संगतता, निष्ठा और मित व्ययता की भी जांच करता है और ऐसे व्यय की व्यर्थकता या व्यर्थता और दिखावे पर टिप्पणी भी करता है। <clears throat> तथापि विधि और विनियामक लेखा परीक्षा जो कि CAG पर बाध्यकारी है, औचित्य लेखा परीक्षा के विवेकानुसार है। गुप्त सेवा व्यय CAG की लेखा परीक्षा भूमिका पर सीमाएं निर्धारित करता है। इस संबंध में CAG कार्यकारी एजेंसियों द्वारा किए गए व्यय के ब्यौरे नहीं मांग सकता, परंतु सक्षम प्रशासनिक प्राधिकारों से प्रमाण पत्र को स्वीकार करना होगा कि व्यय इस प्राधिकार के अंतर्गत किया गया है। भारत के संविधान में CAG की परिकल्पना नियंत्रक सहित महालेखा परीक्षक के रूप में की गई है। यद्यपि व्यवहार में CAG केवल महालेखा परीक्षक की भूमिका का निर्वाह कर रहा है। दूसरे शब्दों में CAG का भारत की संचित निधि से धन की निकासी पर कोई नियंत्रण नहीं है और अनेक विभाग CAG के प्राधिकार के बिना चेक जारी कर धन की निकासी कर सकते हैं। CAG की भूमिका व्यय होने के बाद केवल लेखा परीक्षा अवस्था में है। इस संबंध में भारत के CAG की भूमिका ब्रिटेन के CAG, जिसके पास नियंत्रक सहित महालेखा परीक्षक की शक्तियों से बिल्कुल भिन्न है। दूसरे शब्दों में कार्यकारिणी लोक राजकोष से केवल CAG की स्वीकृति से धन निकाल सकते। दूसरे शब्दों में कार्यकारिणी लोक कार्यकारिणी जो है मंत्रिपरिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, वो लोक राजकोष से केवल CAG की स्वीकृति से धन निकाल सकती हैं। कहाँ? ब्रिटेन में। CAG तथा निगम। सार्वजनिक निगमों की लेखा परीक्षा में CAG की भूमिका सीमित है। मोटे तौर पर सार्वजनिक निगमों के साथ इसके संबंध को निम्नलिखित तीन कोटियों के अंतर्गत देखा जा सकता है। कुछ निगमों की लेखा परीक्षा पूरी तरह एवं प्रत्यक्ष तौर पर CAG द्वारा की जाती है। उदाहरण, दामोदर घाटी निगम, तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग ONGC, Air India, Indian Airlines Corporation एवं अन्य।
कुछ अन्य निगमों की लेखा परीक्षा निजी पेशेवर अंकेक्षकों, लेखा परीक्षकों के द्वारा की जाती है, जो CAG की सलाह पर केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। यदि आवश्यक हो तो CAG पूरक लेखा परीक्षा कर सकती है। उदाहरण, केंद्रीय भंडारण निगम, औद्योगिक वित्त निगम एवं अन्य। कुछ अन्य निगमों की पूरी तरह निजी लेखा परीक्षा की जाती है। दूसरे शब्दों में, लेखा परीक्षा निजी पेशेवर अंकेक्षकों के द्वारा की जाती है तथा इसमें CAG की कोई भूमिका नहीं होती है। वे अपना वार्षिक प्रतिवेदन तथा लेखा सीधे संसद को प्रस्तुत करती हैं। उदाहरण, जीवन बीमा निगम, भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय स्टेट बैंक, भारतीय खाद्य निगम। सरकारी कंपनियों की लेखा परीक्षा में भी CAG की भूमिका सीमित है। उनकी लेखा परीक्षा निजी अंकेक्षकों द्वारा की जाती है, जो कि CAG की सलाह पर सरकार द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। CAG इनकी पूरक लेखा परीक्षा अथवा जांच लेखा परीक्षा कर सकती है। 1968 में CAG कार्यालय के एक अंग के रूप में लेखा परीक्षा बोर्ड, ऑडिट बोर्ड की स्थापना की गई थी, जिससे कि बाहरी विशेषज्ञों को विशेष उद्यमों जैसे इंजीनियरी, लौह एवं इस्पात, रसायन इत्यादि के लेखा परीक्षा के तकनीकी पक्षों का ध्यान रखा जा सके। इस बोर्ड की स्थापना भारतीय प्रशासनिक सुधार आयोग की अनुशंसाओं पर की गई थी। इसके एक अध्यक्ष तथा दो सदस्य होते हैं जो कि CAG द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। अब एप्पल बाई की आलोचना। पॉल एच एप्पल बाई ने भारतीय प्रशासन पर अपनी दो रिपोर्टों में CAG की भूमिका की कड़ी आलोचना की है तथा उसके कार्य के महत्व पर भी प्रश्न चिन्ह लगाया है। उसने राय दी, CAG को लेखा परीक्षा के दायित्व से मुक्त कर देना चाहिए। भारतीय लेखा परीक्षा की उसकी आलोचना के निम्नलिखित बिंदु हैं। भारत में CAG का कार्य वास्तव में औपनिवेशिक शासन की एक विरासत के रूप में है। आज CAG निर्णय लेने तथा काम करने की बढ़ती अनिच्छा का प्राथमिक कारण है। लेखा परीक्षा का दमनात्मक तथा नकारात्मक प्रभाव है।
संसद की लेखा परीक्षा को संसदीय दायित्व के महत्व को बढ़ा चढ़ाकर देखा जाता है, इसलिए संसद CAG के कार्यों को परिभाषित करने में विफल रही है, जैसा कि संविधान में उससे अपेक्षा की गई है। वास्तव में CAG का कार्य बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। लेखा परीक्षक अच्छे प्रशासन के बारे में न तो जानते हैं, न ही उनसे ऐसी अपेक्षा की जा सकती है। लेखा परीक्षक जानते हैं कि लेखा परीक्षा क्या होती है, लेकिन यह प्रशासन नहीं है। यह आवश्यक है, किंतु यह एक अत्यंत नीरस तथा सीमित परिप्रेक्ष्य एवं सीमित उपयोगिता वाला कार्य है। किसी विभाग का उप सचिव अपने विभाग की समस्याओं के बारे में CAG तथा उनके समस्त कर्मचारियों से ज्यादा जानता है। फिर लास्ट में देखें तो 148 में क्या है, तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का पद। एक सौ उनचास में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी CAG के कार्य एवं शक्तियों के बारे में बताया गया है। 150 में संघ तथा राज्यों के लेखा प्रकार कितने हैं। एक सौ इक्यावन में अंकेक्षण प्रतिवेदन जो देता है केंद्रीय स्तर पर राष्ट्रपति को और राज्य के स्तर पर गवर्नर को। तो ये रहा इस चैप्टर का अध्ययन। पूरा देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।